फ्रेंड्स, आपके घर में भी इस तरह का कोई बर्तन है तो आप उसे जोड़ सकते हैं। प्लास्टिक का है या फिर स्टील का है या लोहे का है, जैसे कि कूलर की टंकी हो गई या पानी की टंकी हो गई या इस तरह के कोई डब्बे हैं या फिर इस तरह का कोई टी पॉट है या बाउल कुछ भी है इस तरह का, तो आप इसे जोड़ सकते हैं। तो वीडियो को इसकी बिल्कुल मत कीजिएगा, वीडियो को लाइन से देखिएगा, कट बिल्कुल नहीं लगाना, क्योंकि जो भी मैं स्टेप आपको बताऊंगी तो उसको एक तरफ से देखना, नहीं तो वीडियो समझ में नहीं आएगा। और जो भी इसकी प्रक्रिया है वो सारी आपको समझनी है, तभी ये वर्क करेगा। और अगर आपका बर्तन टूट के चूर चूर हो जाएगा, लेकिन इसका जो ये मटेरियल है ये कभी नहीं छूटेगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं हम इसमें किस तरह से काम करने वाले हैं। तो आप देख सकते हो इस दूध के डब्बे में काफ़ी क्रैक हो गया है, जो कि कभी-कभी इस तरह के बर्तन रखे रखे हो जाते हैं और या तो कुछ ऐसे होते हैं जो कि हम काफ़ी दिन तक यूज करते हैं तो उसमें हो जाता है। जैसा कि ये मेरा बाउल है और इसमें पकड़ने का हैंडल लगा हुआ था तो वो निकल गया, जिसकी वजह से इसमें ये होल हो गया है और काफ़ी अच्छा है, तो इसको मैं भी जोड़ लेती हूँ। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ प्रूफ कि किस तरह से इसमें पानी निकलता है, जो कि हम इसमें जब भी दूध लेते हैं तो वो सारा दूध बाहर निकल जाता है। तो अब हम इसको जोड़ेंगे और पहले दिखाऊंगी कि इसमें कितना पानी निकल रहा। तो ये देखिए बहुत तेज़ धार बांध के पानी ये निकल रहा है और मैं लास्ट में प्रूफ के साथ दिखाऊंगी कि मैंने इसे किस तरह से जोड़ा है, जो कि काम कर रहा है। इस तरह से अगर आप काम करोगे ना, जोड़ोगे ना, तो वो कभी भी नहीं निकलेगा। कितना भी आप बर्तन को साफ़ कर लो, कभी भी नहीं निकलेगा और सालों साल चलने वाला ये बढ़िया सा काम करता है। तो आप बाउल भी देख लीजिए, या यहाँ पर हैंडल लगे हुए थे, यहाँ का पानी टपक रहा है जो कि थाली में दिखाई दे रहा है। तो चलिए हम इन सारे बर्तनों को हम अलग कर लेते हैं और अब हम काम करेंगे। तो यहाँ पर हम सबसे पहले बर्तनों को पोंछ लेंगे, जो कि पानी लगा हुआ है, क्योंकि पानी लगा रहता है तो वो चीज़ें काम नहीं करती हैं। अब इस तरह से हमने पोंछ लिया है। अब यहाँ पर हमने ले ली है एम सील, जो कि मात्र दस रुपये में मुझे ये मिली है। तो दस रुपये की कोई आजकल कुछ भी नहीं मिलता है, लेकिन अगर हम दस रुपये से अपने घर के सारे बर्तन जोड़ लें, जैसे जैसे कि मैं आपको बता दूं, जैसे मेरे पास ये डब्बा है और ये बाउल है, इसमें ये पूरा नहीं खर्च होगा, बस थोड़ा सा लगेगा, बाकी का मैं कभी और यूज करूँगी। और इसको अच्छे से बंद करके रख देना है ताकि इसमें हवा ना लगे। तो इस तरह से दो पैकेट इसके अंदर निकलते हैं, दोनों को मैं खोल लेती हूँ और एक का कलर थोड़ा सा ग्रे है और एक का ब्लैक है। तो आप देख सकते हो इस तरह से। और ये छूने में एकदम क्ले की तरह लगता है, जैसे क्ले होता है ना, उसी तरह से लगता है। तो ये देखिए इससे मैंने निकाल लिया है और इसको अच्छे से अब हम बंद कर देंगे इस तरह से चिपका करके, ताकि इसमें एयर ना लगे। अब हम दूसरा पैकेट लेंगे और उससे भी हमें उतना ही लेना है जितना हमने ग्रे वाला लिया है। तो इस तरह से हम गोली बना लेंगे तो ताकि हमें पता चलेगा कि दोनों गोलियां बराबर हैं।
बराबर मात्रा में हमें लेना है। जितना भी आपको यूज करना है बस मात्रा बराबर रखनी है दोनों पैकेट की। अब इसको हम इतना मसलेंगे, इतना रगड़ेंगे कि दोनों मिक्सचर एक में अच्छे से मिक्स हो जाए, बस एक कलर का रह जाए। तो इस तरह से अच्छे से हाथों से हमने मसल लिया है और अब इसकी हम पतली सी पट्टी बना लेंगे। जहाँ पर जैसा टूटा है आप उस हिसाब से बना सकते हो, क्योंकि इसमें वो धार टाइप है, क्रैक हुआ है, तो इसमें हम पतली सी लगा करके इस तरह से हाथों की मदद से अच्छे से दबा देंगे। साइड में जो भी किनारे से खुला खुला लग रहा है ना, तो इस तरह से हाथों की मदद से आपको चिपका देना है। तो चलिए मैं अच्छे से चिपका लेती हूँ और थोड़ा सा अंदर से भी लगा देंगे इस तरह से, ताकि जो भी थोड़ा सा बचा हुआ है ऊपर की तरफ से तो अंदर से भी ये लग जाएगा। अब हम यहाँ पर बाउल को देख लेते हैं और इसमें जो भी होल है छोटे-छोटे से, उसमें छोटा थोड़ा-थोड़ा सा लेकर के इसको भी हम इस तरह से लगा देंगे। अब इसको हम रख देंगे, कुछ टाइम के लिए रख देंगे, दो चार घंटे के लिए आपको रखना है। तो मैं इसको पूरी रात के लिए रख देते हैं कोई, क्योंकि अभी इसकी हमें ज़रूरत नहीं है। तो अब हम नेक्स्ट डे इसमें देखते हैं और इसकी अब परीक्षा की बारी है। तो चलिए हम देखते हैं कि इसको कितने नंबर मिलने वाले हैं और कितना ये काम किया है। ये देखिए, इसमें मैंने पूरा पानी भर दिया है। आप देख सकते हो, आप एक बूंद भी पानी नहीं निकल रहा है। ये देखिए, पूरी थाली सूखी पड़ी हुई है और मैंने ऊपर तक पानी भर दिया है। ये देखिए, इस तरह से कहीं पर भी बिल्कुल भी पानी नहीं निकल रहा है। ये देखिए, तो चलिए अब हम देखते हैं कि ये देखिए, ये पहले था इस तरह से धार बांध के पानी निकलता था और अब बिल्कुल सूखी थाली है। तो आप अंतर देख सकते हो। चलिए अब हम इस बाउल में डालेंगे पानी और इसकी भी परीक्षा लेंगे। तो इसकी भी परीक्षा सफल हुई। ये देखिए, इसमें भी कहीं से पानी नहीं गिर रहा है। इसको कितना भी रगड़ो घिसो बिल्कुल नहीं खुलेगा। ये देखिए, कहीं से भी ये पानी नहीं निकल रहा है। तो फ्रेंड्स, इनमें से आपको कितने नंबर देने वाले हैं, अब हमें कमेंट करके बताइए कि आपको ये आइडिया मेरा कैसा लगा।
सारे प्रूफ के साथ मैंने फ्रेंड्स आपको दिखाया है किस तरह से जोड़ा है इसको और किस तरह से मैंने नेक्स्ट डे इसको पानी भर के आपको दिखाया है। तो फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा ये तरीका है, एक बार इसे ज़रूर करिएगा और ये सालों साल चलता है। मैंने पहले भी कुछ इस तरह के बर्तन जोड़े थे जो आज तक चल रहे हैं। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करिएगा। चलिए फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।